मानसून का सीज़न शुरू होने वाला है और आप इस दुविधा में हैं कि इस साल बारिश के मौसम में कौन से हिल स्टेशन पर जाएं। वैसे तो आप यहां पर गर्मियों की छुट्टियां मनाने भी आ सकते हैं, पर आप आते हैं मानसून टाइम में तो यहां की खूबसूरत नज़ारों को और भी बेहतर तरीके से देख पाएंगे। तकरीबन 1220 मीटर यानी 4000 फीट की ऊंचाई पर बसा राजस्थान का इकलौता प्राचीन काल का खूबसूरत नगर यानी अर्बुदा नगर, जिसे हम सब अब माउंट आबू के नाम से जानते हैं। इसी खूबसूरती की वजह से यहाँ पर सिर्फ भारत देश के नहीं बल्कि विदेश के टूरिस्ट भी दौड़े दौड़े चले आते हैं। माउंट आबू आने के लिए आपको आसानी से abu रोड तक की ट्रेन मिल जाएगी। तकरीबन 500 मीटर की दूरी पर abu बस स्टॉप से राजस्थान रोडवेज की बस मिल जाएगी, जिसमें आप 50 रुपया किराया देकर ऊपर abu तक पहुंच सकते हैं। इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं guru shikhar Somnath temple, sunset point और सबका चहीता nakki lake. वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। पंचगनी महाबलेश्वर भी एक बढ़िया सा हिल स्टेशन है। आप अगर वहाँ जाने की सोच रहे हैं तो उसके लिए भी प्रॉपरली मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उसकी लिंक भी आपको ऊपर आई बटन में नज़र आ रही होगी। माउंट आबू से guru shikhar की तरफ आप जाओगे तो रास्ते में पड़ता है ये सोमनाथ मंदिर। संत सरोवर के बिल्कुल बगल में है ये सोमनाथ मंदिर। मुझे जो यहाँ पर सबसे अच्छा लगा वह है यहाँ की शांति और ये गोल्डन फिश। एक तो ये बिल्कुल सुनहरी कलर की है और जब आप इन्हें आटा डालोगे तो ये गोल गोल घूमकर अजीबो तरह से अपने मुंह को खोलती है। अरावली के सबसे ऊंचे पर्वतों में से एक guru shikhar पर्वत, जो तकरीबन 1722 मीटर यानी 5653 फीट की ऊंचाई पर स्थित है और ये अरावली के सबसे ऊंचे पर्वतों में से एक माना जाता है। इतनी ऊंचाई से आप आसपास या नीचे की तरफ देखोगे तो कुछ इस तरह का व्यू ऑफ पॉइंट बनता हुआ आपको नज़र आएगा और जब आप सामने की तरफ देखोगे तो बादलों को चीरते हुए ये पर्वत का नज़ारा आपको नज़र आएगा। इतनी ऊंचाई पे आकर मुझे तो ये महसूस होता है जैसे मैं माउंट आबू नहीं बल्कि मसूरी या लेह लद्दाख पे खड़ा हूँ।
sunset point, सूर्यास्त का सबसे बेहतरीन नज़ारा देखने के लिए राजस्थान में इससे बेहतर कोई जगह हो ही नहीं सकती। यहाँ पर आप रिक्शा में भी आ सकते हैं और पैदल भी आ सकते हैं। ये वीडियो में जितना अच्छा दिख रहा है, जब आप रियल में यहाँ पे आओगे तो इससे कहीं गुना बेहतर इसे देख पाओगे। यकीनन ये आपके लिए एक बेस्ट एक्सपीरियंस हो सकता है। nakki lake के प्रवेश द्वार के बिल्कुल सामने की तरफ है ये शॉपिंग मार्केट, जहां आप अपनी ज़रूरियात के हिसाब से शॉपिंग कर सकते हैं। घूमते घूमते अगर आप थक जाते हैं तो nakki lake के बिल्कुल बगल में है ये गार्डन, जहां पर आप आराम से बैठ सकते हैं। और इसके बिल्कुल बगल में है ये बोट आकार जैसा बना हुआ होटल सरोवर, जहां पर आप चाय नाश्ते के साथ साथ भोजन का आनंद भी उठा सकते हैं। राजस्थान के माउंट आबू में 3956 फीट की ऊंचाई और 2.5 किलोमीटर में फैली तकरीबन 11,000 फीट की गहराई वाली ये भारत की पहली मानव सर्जित लेक है, जिसे नील की मदद से एक रात में बनाया था, इसीलिए शायद इसे nakki lake के नाम से जाना जाता है। nakki lake जो यहाँ का मोस्ट अट्रैक्टिव पॉइंट माना जाता है, तकरीबन सभी टूरिस्ट यहाँ की विजिट अवश्य करते हैं। यहाँ पर वाटर एक्टिविटी में जॉर्बिन कर सकते हैं, जिसकी प्राइस है पर पर्सन 150 रुपये, पैडल बोट के 200 रुपये, पैसेंजर बोट के लिए 300 रुपये।
Suraj Bajaj, Sagar Wadhwani, hi Sagar Wadhwani still, Abhi Tewani,
You know me very well. I am Abhishek Tewani.
and here I am Mark Bajaj.
वैसे तो माउंट आबू में घूमने के बहुत सारे पॉइंट हैं, पर आप इन पॉइंट में से कौन से पॉइंट पे जाना पसंद करेंगे इसके बारे में मुझे कमेंट कर सकते हैं। मुझे इंतज़ार रहेगा आपकी कमेंट्स का। इस वीडियो में बस इतना ही, जल्दी ही मिलेंगे किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।